हरियाणा में बीजेपी की पहली लिस्ट आई और उसके बाद इस्तीफों की झड़ी लग गई। लिस्ट आने के 24 घंटे के अंदर अंदर एक कैबिनेट मंत्री, एक विधायक समेत कुल सात नेताओं ने पार्टी छोड़ी और अब तक अब तक लगभग 20 नेता ऐसे हैं जो बीजेपी से अपने संबंध को तोड़ चुके हैं। दो नेताओं ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान भी किया। पार्टी छोड़ने वालों में सुखविंदर शोरणा, लक्ष्मण ना, नापा, रणजीत चौटाला, जीएल शर्मा, सुनील राव, आदित्य चौटाला और पूर्व में मंत्री रहे कर्णदेव कंबोज का नाम भी शामिल है। इसके अलावा सावित्री जिंदल और नवीन गोयल ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया। बुधवार को सड़सठ उम्मीदवारों की एक सूची बीजेपी ने जारी की, जिसमें रंजीत चौटाला का टिकट दिया था। चौटाला ने गुरुवार दोपहर में बीजेपी से इस्तीफा दे दिया। राजनीतिक हलकों में चर्चा है कि कांग्रेस बीजेपी में उठी बगावत को भुना सकती है और कई नेताओं को टिकट दे सकती है। बीजेपी नेताओं की नाराजगी के कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। एक ऐसा ही वीडियो है जिसमें हरियाणा के ओबीसी मोर्चा के नेता और पूर्व मंत्री कर्णदेव कंबोज ने एक बैठक के दौरान कई अन्य पार्टी सदस्यों के सामने मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के हाथ मिलाने से इनकार कर दिया। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी कंबोज से बात करने आए थे, जो पार्टी के उम्मीदवार सूची से बाहर किए जाने से नाराज थे। वायरल हो रहे वीडियो में देखा जा सकता है कि ओबीसी नेता को पार्टी नेताओं की एक पंक्ति से हाथ जोड़कर चलते हुए दिखाया गया है। सभी का अभिवादन कर रहे हैं। पहले वो मुख्यमंत्री के पास पहुंचते हैं, जो हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं। हालांकि कंबोज अपने जुड़े हुए हाथों को खींचते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। इस दौरान नायब सिंह सैनी को उनका हाथ पकड़ते हुए, उन्हें थामने की कोशिश करते हुए देखा जा सकता है। ये नायब सिंह सैनी के लिए शर्मिंदगी का सबब बना है। कंबोज मुख्यमंत्री के बगल में अपनी सीट पर बैठते हैं, लेकिन उनकी तरफ नहीं देखते। कंबोज ने राज्य भाजपा के ओबीसी मोर्चा के प्रमुख पद से भी इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा कि शायद भाजपा को अब वफादारों की जरूरत नहीं है। कर्णदेव कंबोज ने कहा कि पार्टी उन नेताओं को टिकट दे रही है जो एक दिन पहले ही पार्टी में शामिल हुए हैं, जबकि इन लोगों को नजरअंदाज किया जा रहा है जो सालों से पार्टी की सेवा कर रहे हैं। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और विधायक सुभाष सुधा दरअसल पार्टी से नाराज कंबोज से मिलने उनके गांव पहुंचे थे। कंबोज का कहना है कि अब वो बीजेपी को हराने का काम करेंगे। हरियाणा विधानसभा चुनाव में टिकट कटने से नाराज कंबोज ने कहा है कि बीजेपी ने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की। कंबोज कहते हैं कि वो दो विधानसभा इंद्री और रादौर से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन टिकट नहीं मिला। उन्होंने कहा कि वो पार्टी से पूछना चाहते हैं कि ऐसी क्या मजबूरी है कि 2019 में श्याम सिंह राणा का टिकट काटना पड़ा और ऐसी क्या मजबूरी आ गई कि इतनी गद्दारी करने के बावजूद 2024 में उन्हें टिकट दिया गया। ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि पार्टी ये सब कर रही है।
कर्णदेव कंबोज कहते हैं, अगर पार्टी उन्हें जवाब देती है और वो उससे संतुष्ट हो जाते हैं तो मैं पार्टी के लिए काम करूंगा, लेकिन जिस तरह से षड्यंत्र करके गद्दार को टिकट दिया गया है, उसने पार्टी के उम्मीदवार को हराने का काम किया। जो आदमी बीजेपी के नेताओं को गालियां देता है उसे टिकट दे दिया गया, हमें टिकट नहीं दिया गया। ये नाराजगी कर्णदेव कंबोज की साफ तौर पर देखने को मिली। ऐसा नहीं है कि कर्णदेव कंबोज एक नाम है, एक लंबी फहरिस्त है haryana BJP के नेताओं की जो बीजेपी का दामन छोड़ चुके हैं। लक्ष्मण नापा रतिया के विधायक थे, टिकट नहीं मिलने की वजह से बीजेपी से इस्तीफा दिया। रतिया से पूर्व सिरसा सांसद सुनीता दुग्गल को मैदान में उतारा गया है। कर्णदेव कंबोज haryana BJP ओबीसी मोर्चा के राज्य अध्यक्ष, पूर्व मंत्री इंद्री से टिकट मांग रहे थे, टिकट नहीं मिला, इस्तीफा दे दिया। इसके अलावा विकास उर्फ बल्ले दादरी किसान मोर्चा के जिलाध्यक्ष ने बीजेपी से इस्तीफा दिया। अमित जैन बीजेपी युवा राज्य कार्यकारिणी सदस्य और सोनीपत विधानसभा चुनाव के प्रभारी ने इस्तीफा दिया। शमशेर गिल उकलाना सीट के लिए बीजेपी नेता ने इस्तीफा दिया, वो उकलाना से टिकट मांग रहे थे, जबकि पार्टी ने पूर्व मंत्री अनूप धानक को इस सीट से चुना है। सुखविंदर मंडी haryana BjP किसान मोर्चा के राज्य अध्यक्ष ने पार्टी से इस्तीफा दिया। दर्शन गिरी महाराज हिसार से बीजेपी नेता ने इस्तीफा दिया। सीमा गेबीपुर बीजेपी की सीनियर लीडर हैं, इस्तीफा दे दिया। आदित्य चौटाला एचएसएएम बोर्ड के अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दिया। चौटाला ने 2014 में बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ा था। आशु शेरा पानीपत में बीजेपी महिला विंग की जिला अध्यक्ष ने इस्तीफा दिया, टिकट कटने से नाराज थी। सविता जिंदल बीजेपी से इस्तीफा दिया, निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी हैं। तरुण जैन हिसार से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुके हैं, बीजेपी से इस्तीफा दिया। नवीन गोयल गुड़गांव में बीजेपी से इस्तीफा दिया, ये गुड़गांव से टिकट मांग रहे थे। डॉक्टर सतीश खोला रेवाड़ी से टिकट मांग रहे थे, पार्टी ने टिकट नहीं दिया, इस्तीफा दे दिया इन्होंने भी। इंदु बेलचा बीजेपी जिला उपाध्यक्ष और पूर्व काउंसलर संजीव बेलचा की पत्नी है, पार्टी छोड़ दी, उनके पति ने भी बीजेपी छोड़ दी है। बचन सिंह आर्य पूर्व मंत्री हैं, बीजेपी इन्होंने भी छोड़ दी। रणजीत चौटाला खट्टर सरकार में बिजली मंत्री के तौर पर काम किया, पहले निर्दलीय चुनाव लड़े थे, बाद में बीजेपी में शामिल हो गए। अब उन्हें टिकट नहीं मिला तो फिर उन्होंने भी कह दिया कि मैं निर्दलीय चुनाव लड़ लूंगा, बीजेपी से इस्तीफा दे दिया। विशंबर वाल्मीकि पूर्व मंत्री हैं, बीजेपी से इन्होंने भी इस्तीफा दिया। पंडित जीएल शर्मा बीजेपी से इस्तीफा देने वालों की फहरिस्त में इनका नाम भी है। दुष्यंत चौटाला के आवास पर गए हैं, उन्होंने इस्तीफा दिया। अब ऐसे में आने वाले वक्त में और भी लोग बीजेपी से इस्तीफा दे सकते हैं। प्रशांत साहनी यादव, इनके नाम भी इसमें शामिल हैं। रेवाड़ी से कई लोग उम्मीदवार थे जिन्होंने इस्तीफा दिया, यानी बीजेपी के उम्मीदवार जो नहीं बन पाए, बीजेपी से जो नाराज रहे, बीजेपी की पहली लिस्ट आते ही जो स्थिति देखने को मिली उसमें एक के बाद एक इस्तीफे हैं। और जो नायब सिंह सैनी और कर्णदेव कंबोज के बातचीत के बीच का ये वीडियो जो सबसे पहले सोशल मीडिया पे आने के बाद वायरल हो रहा है, जिसपे साफ तौर पर नायब सिंह सैनी एक मुख्यमंत्री अपने एक नेता को मनाने जाते हैं और वो नेता मुख्यमंत्री का हाथ झटक कर उनसे हाथ मिलाने से इनकार कर देता है। स्थिति आप समझ सकते हैं कि हरियाणा विधानसभा चुनाव में बीजेपी की क्या होती जा रही है।